तो गाइस Technews के एक और नई एपिसोड में आपका स्वागत है। आज Technews स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को मैं दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं देना चाहता हूँ। Wishing you all a very happy Diwali. और गाइस आपका समय अब बर्बाद ना हो, इसीलिए चलिए Technews एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। पहली न्यूज वन प्लस के बारे में है। OnePlus Nord two smartphone को लॉन्च हुए थोड़ा समय हो चुका है और guys OnePlus Nord two का एक नया एडिशन वन प्लस अब काफी जल्द लॉन्च करने वाला है। वन प्लस ने ये ऑफिशियली टीज करना स्टार्ट कर दिया है कि OnePlus Nord two smartphone का Pacman Edition काफी जल्द लॉन्च हो जाएगा। डिजाइन के मामले में यहाँ पर पैकमैन से काफी इंस्पायर्ड होने वाला है OnePlus Nord two Pacman edition. और गाइस यहाँ पर MediaTek Dimensity one thousand two hundred के बदले मिल जाएगा Snapdragon seven seventy eight G का प्रोसेसर, यानी कि बाकी सब फीचर्स तो यहाँ पर सेम मिल जाएंगे, सिर्फ यहाँ पर प्रोसेसर डिफरेंट मिल जाएगा और डिजाइन के मामले में भी ये थोड़ा डिफरेंट होने वाला है normal OnePlus Nord two smartphone के कंपेयर में। क्या आप लोग OnePlus Nord two के Pacman Edition के लिए एक्साइटेड हो तो वो मुझे आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। So guys Redmi Note eleven series के स्मार्टफोन्स चाइना के अंदर लॉन्च हो चुके हैं और मैंने आपको ये भी बता दिया है कि Redmi Note eleven Pro and Pro Plus smartphone India के अंदर Xiaomi eleven i and Xiaomi eleven i Hyper Charge नाम से लॉन्च हो जाएंगे। और गाइस आज Xiaomi eleven i Hyper Charge smartphone को मिल चुका है मलेशिया का सीरिंग सर्टिफिकेशन, जहां से ये कंफर्म हो जाता है कि Xiaomi eleven i Hyper Charge smartphone काफी जल्द इंडिया के अंदर लॉन्च होने वाला है। पहले मलेशिया में लॉन्च हो जाएगा, फिर इंडिया के अंदर काफी जल्द लॉन्च हो जाएगा। ऐसी जानकारी मिली है कि Xiaomi eleven i smartphone अगले महीने के मिड में या फिर स्टार्टिंग में ही लॉन्च हो जाएगा, यानी कि दिसंबर स्टार्टिंग या फिर दिसंबर मिड में इंडिया के अंदर Xiaomi eleven i series के स्मार्टफोन्स लॉन्च हो जाएंगे। Redmi Note eleven Pro and eleven Pro Plus smartphone India के अंदर Xiaomi eleven i series नाम से लॉन्च होंगे and Poco M four Pro five G नाम से लॉन्च हो जाएगा Redmi Note eleven smartphone India के अंदर। इस स्मार्टफोन को आज मिल चुका है N B T C का सर्टिफिकेशन, जहां से ये कंफर्म हो जाता है कि ग्लोबल लॉन्च के बाद Poco M four Pro five G smartphone Asian market के अंदर भी लॉन्च हो जाएगा। तो गाइस मार्केट के अंदर अभी नथिंग ने अपना सिर्फ एक ही प्रोडक्ट अभी तक लॉन्च किया है, जो कि है उनका टी डब्ल्यू ईयरफोन। लेकिन नथिंग अब अपने पांच नए प्रोडक्ट्स इंडिया के अंदर एंड ग्लोबली काफी जल्द लॉन्च करने वाला है, क्योंकि नथिंग ने ये ऑफिशियली कंफर्म किया है कि नथिंग की तरफ से पांच नए प्रोडक्ट्स जल्द ही लॉन्च होने वाले हैं। एक प्रोडक्ट एक नया प्रोडक्ट तो इसी साल लॉन्च हो जाएगा, इस साल के एंड से पहले ही लॉन्च हो जाएगा और बाकी चार प्रोडक्ट्स अगले साल लॉन्च होने वाले हैं। तो गाइस आज दिवाली है, इसीलिए Technews काफी कम थी, लेकिन जितनी भी Technews थी मैंने आपको बता दी है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।